ज्यादतर माई लाइन थंड में साड़ी नहीं पहनती हैं क्यूंकि उन्हें लगता है कि इससे उन्हें और भी अधिक का थंड लगेगी लेकिन आप यहां भूल जाती हैं कि ब्लाउज के कुछ ऐसे भी डिजाइन हैं जो की नकेवल आपको थंड से सुरक्षा परदान करेगा बल्कि आपको स्टाइलिश लुक भी देगा ऐसे में निचे कुछ विंटर ब्लाउज डिजाइन दिये जा रहे हैं जो निमन है वेल वेट फूल ब्लाउज गर आपके पास वेल वेट के ब्लूर्ज हो तब आप इस तरह के फूल बाजू बनवा कर पहन सकती हैं क्यूंकि सर्दी में ऐसे ब्लाउज ना केवल देखने में खुब सुरत दिखता है बलकि इससे थंड भी नहीं लगती है इसलिए आप इस तरह के ब्लाउज बनवा सकती हैं जैकेट स्टाइल एह देखने में भले ही सिंपल लग रहा हो लेकिन पहनने में काफी स्मार्ट लुक देता है क्यूंकि कॉटन की इन साडियों पर ऐसे डिजाइन आपको बेहतरीन लुक देता है फुल बॉर्डर स्टाइल यदि आप किसी पार्टी या फंक्षन में जा रही हो तब आप इस तरह के डिजाइन ब्लाउज बनवा सकते हैं अब आप देख सकते हैं इसके बॉर्डर को कितनी खूपसूरती से यूज किया गया है जब आप इस तरह के डिजाइन बनवाते हैं तब आपको न तो चूडी पहनने की जरूरत पड़ती है और नहीं गले में नेकले स्की कॉलर नेक डिजाइन थंद के मौसम के लिए यह डिजाइन बिलकुल पर फेक्ट है क्यूंकि यह देखने में जितना कूल है उतना ही यह अंदर से आपको गर्मी प्रदान करेगा अगर आपके पास ऐसे कबड़े पड़े हो तब आप इस तरह के कॉलर ना गिजाइन बनवा सकती हैं क्यूंकि यह आपको काफी रॉयल लुक देगा टॉप स्टाइल यह देजाइन भी काफी हट के हैं क्यूंकि इसमें आप यह देख सकते हैं कि टॉप याश और कूर्ती का लुक दिया गया है इस बलाउज में लेकिन इसके बीच में इसको खुला छोड़ा गया है ताकि आप अपने साडी के पल्लू को आसानी से क्या री कर सकें यह देखने में काफी स्टाइलिश और अलग लग रहा है बोट ने एक डिजाइन देखा जाए तो यह मेरा सबसे फेवरेट स्टाइल है क्यूंकि इस तरह केब लाउज को आप कहीं भी और कभी भी पहन सकती हैं यह देखने में काफी स्मार्ड लोक्र देता है ऐसे में आप उपर बताए गए डिजाइन को फॉलो करके आप इस्थन खुद ना केवल सर्दी से बजा सकते हैं बलकि स्टाइलिश भी दिखा सकते हैं